नमस्कार निशामदुलिकर.com में आपका स्वागत है आज हम बहुत ही स्वादिस सबजी पालक पतोड बनाएंगे तो आए देखते हैं पालक पतोड बनाने के लिए हमें किंची जग की आवश्यकता होगी यह पालक 300 ग्राम है जो पत्ते तोड़ करके धोलिये हैं और इसके बाद चलनी में रखा पानी निकाला और हमने काट लिया ऐसे इसमें टमाटर चार पाच एक इंच अदरक का टुकड़ा एक हरी मिर्च जो हमने बारीक पीच लिये बेसन एक कप हरा धनिया बारीक कटा हुआ दो तीन टेबली स्पोन लाल मेच पाउडर एक चोथाई चोटी चमच हल्दी पाउडर एक चोथाई चोटी चमच जीरा आदा चोटी चमच हेंग एक दो पेंच धनिया पाउडर एक चोटी चमच नमक स्वादानुसार या एक चोटी चमच तेल दो टेबली स्पोन तो बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमें बेसन को खोलना होगा पालक पतोड के लिए सबसे पहले हम बेसन खोलेंगे बेसन को प्याले में डाला पहले थोड़ा सा पानी डाल कर बेसन के गुठलियां खतम कर लेंगे ये बेशन का घोल तयार हो गया और इसमें अब हम पालक टाल के मिला देंगे और करीब एक चोथाई चमच नमक डाल देंगे ये सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे ये हमारा पालक बेशन का घोल तयार हो गया और अब हमें इसे भाप में पकाना है तो कोई भी बरतन ऐसा ले ले जिसमें पानी भर सकते हो और उसके उपर चलनी रखी जा सकती हो जैसे कि हमने ये ले लिया है हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे करीब एक डेड़ कप पानी को हम इसमें बॉइल करने रख देंगे और ये चलनी इसके उपर एकदम इस तरीके से फिट आ जाती है चलनी रख लेंगे चलनी पर थोड़ा सा तेल लगा करके चिकना कर लेंगे पानी में भाब बनने लगे इसके बाद हम बेसन को पालक को पकने रखेंगे पानी में भाब बनने लगे यह चलनी हम रख देंगे बटन के उपर और पालक को इस तरीके से इस चलनी में पका लेंगे पूरा फैला करके और पालक पकने के बाद हम इसे थोड़ा ठंड़ा करके काटेंगे और छोग देंगे तो पालक को डालक के हमने इसे ढख दिया है भाब में पकने के लिए और इसको पकने में करीब 15 मिनिट लग जाएंगे 15 मिनिट हो गए और अब हम इसे देख लेते हैं यह हमारा पग्या है बेशन पालक इसे हम उतार करके जाली के ओपर ठंड़ा करने के लिए रख लेंगे और ठंड़ा हो जाएगा फिर हम इसे काट लेंगे यह बेशन थोड़ा सा आ गया है इसमें तो इसे हम सबजी में यूज कर लेंगे जब तक यह हमारा बेशन पालक ठंड़ा होता है तब तक हम तरी बना के तयार कर लेते हैं तो यह पैन रख दिया हमने गैस के उपर पैन गरम हो गया है और तेल डाल देंगे पैन में तेल थोड़ा गरम हो जाए जीरा डाल देंगे हींग जीरा हलका सब भुनने के बाद हल्दी पाउडर धनिया पाउडर अब यह टमाइटर अधरक मिर्ची का पेस लाल मिर्च पाउडर मसाले को तब तक बूनेंगे जब तक कि मसाले के उपर तेल पैरने लगे यह हम पके हुए बेसन को चलनी से निकाल लेंगे इस तरह चाकू की सहाइता से और यह तरी हमारी तयार हो जाए मसाला भून जाए तब हम इसे काट के डालेंगे तरी के लिए हमने अभी टमाटर यूज किये हैं तरी के लिए दही भी लिया जा सकता है मसाले के ओपर तेल दिखने लगा है और अब हम मसाले में यह पालक काट के डाल देंगे तो इसके हम जस्ट छोटे छोटे पीसिस कर ले दें इस सब चीजा को हम बिला देंगे मसाले को अच्छे से और सब्जी को अपने अंसाद जितना पतला या जितना गाड़ा रखना है उसके हिसाब से हम पानी डाल देंगे तो इसमें ये बेसन है इसी में हम पानी डाल करके करीब देड़ दो कप पानी डाल देते हैं नमक डाल के मिला देंगे सब्जी को दोमने ठक करके पकने देते हैं ताकि पालत में सारे मसाले ज़जब हो जाएंगे बाकि सारा कुछ पका हुआ है पहले से सब्जी को हम खोल लेते हैं और सब्जी हमारी बन चुकी है सब्जी में थोड़ा सा हरा दन्या डाल के मिला देंगे पालक पतोड सब्जी तयार है पालक पतोड की सब्जी को आप चाहें तो क्रीम डाल करके भी परोष सकते हैं आप इस सब्जी को चपाथी पराठे नान के साथ परोषिए आप पालक पतोड सब्जी बनाईए और अपने अनफ़ब निशामदलिका.com पर शेयर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामदलिका.com पर